आज का वीडियो उन सभी लोग के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग cse branch, cse कहने का मतलब computer science and engineering branch 3rd sem के स्टूडेंट हैं, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से जो आपके सेमेस्टर एग्जाम में प्रीवियस ईयर्स में जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं सभी का सॉल्यूशन करवाने वाले हैं। इसके साथ साथ अब की बार कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं आपके सेमेस्टर एग्जाम में, तो उसको भी आप सभी को बताने वाले हैं। तो अगर आप लोग फेल होने से बचना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा, ताकि आप सभी को मालूम चल सके कि प्रीवियस ईयर में कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और अब की बार के एग्जाम में आखिर कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। क्योंकि जितने भी स्टूडेंट हैं सभी के द्वारा कमेंट आ रहा था कि सर अभी तक यूट्यूब पर कोई भी sbte bihar का जो थर्ड सेमेस्टर cse branch का जो discrete mathematics है इसका कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया है। प्लीज़ सर आपसे रिक्वेस्ट है इसका वीडियो आप अपलोड कर मतलब कर दीजिए। तो हम सोचे स्टूडेंट लोग का रिक्वेस्ट आ रहा है तो इसका जो वीडियो है उसको सॉल्यूशन के साथ अपलोड कर देते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आखिर कौन-कौन से क्वेश्चन से जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं और आखिर आपकी कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ऊपर में लिखा गया है computer science and engineering, नीचे में है सब्जेक्ट कौन सा है तो discrete mathematics है, जिसका, अ, सब्जेक्ट कोड है बीस अठारह तीन सौ एक। एक और आप सभी को बात बता दें, जो आपका पेपर है ये टोटली सत्तर नंबर का है और इसका, अ, हावर है तीन घंटा, यानी आपको सत्तर नंबर का क्वेश्चन तीन घंटा के अंदर ही आप सभी को सॉल्व कर देना होगा। एक और आप सभी को बात बता दें, आपके एग्जाम में तीन ग्रुप से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ग्रुप ए जिसमें वन से लेकर के बीस तक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का नंबर वन होगा। उसके बाद जो ग्रुप बी होगा उसमें चार नंबर का पांच क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और जो ग्रुप सी होगा उसमें आप सभी को छह नंबर का पांच क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो टोटली हो जाएगा सत्तर नंबर। तो ये थोड़ा सा था बेसिक इंट्रोडक्शन। अब चलिए आप सभी को बता दें प्रीवियस ईयर में आखिर वो कौन-कौन से क्वेश्चन से जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। एक और आप सभी को बात बता दें, वीडियो के अंतिम में आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आप लोग कितने क्वेश्चंस का आंसर पहले से जानते थे और आखिर बीस में से आप लोग का कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। अगर दो हुआ होगा तो दो कमेंट कीजिएगा और 20 में 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हो जाएगा तो 20 में 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लिख दीजिएगा और सभी लोग एक एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, आप लोग देख सकते हैं। देखिए, power set of empty set has is exactly dash subset, यानी खाली समुच्चय के पावर सेट में उप समुच्चय डैश होते हैं। आप लोग इस क्वेश्चन को थोड़ा डीपली पढ़िए, ये कोई क्वेश्चन नहीं है, ये आपसे सीधे थ्योरी ही पूछ दिया गया है, इसमें आपको कोई भी सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है। ये जो है आपसे थ्योरी ही पूछ दिया गया है। क्वेश्चन से खाली समुच्चय के पावर सेट में उप समुच्चय डैश होते हैं, तो कितने होते हैं आप सभी को मालूम होगा, एक होते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर एक का आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
तो इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप सभी लोग आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के पास जाते रहे। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो आप सभी को बता देते हैं कि diploma classes यानी आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल है और यहाँ पे जितने भी सेमेस्टर है, सेमेस्टर वन से लेकर के सिक्स तक जितने भी question paper है सभी को यहाँ पर प्रोवाइड कराया जाता है। इसके साथ साथ अगर आप लोग पॉलिटेक्निक कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद अगर आप लोग बीटेक में एडमिशन लेना चाहे तो उसका भी यहाँ पर प्रिपरेशन कराया जाता है, जिसका एग्जाम होता है B C E C E L E. या अगर आप लोग पॉलिटेक्निक करने के बाद S S C, J E, D R D O, बाहर या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो उसका अगर आप लोग प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप लोग बिल्कुल यहाँ पे कर सकते हैं। और एक और आप सभी को बात बोलना चाहेंगे, अगर आपके मोबाइल में कोई भी ग्रुप होगा बिहार पॉलिटेक्निक सेमेस्टर का तो उस ग्रुप में इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जो आपके दोस्त होंगे अगर उनको भी previous year question paper को देखना होगा तो लोग देख लेंगे और अच्छा से स्कोर कर पाएंगे अपने एग्जाम में। क्योंकि आप सभी को एक और बात मालूम होगा कि आपके एग्जाम में कम से कम 40 से 50 नंबर का जो क्वेश्चन होता है वो previous year से ही पूछा जाता है। तो अगर आप लोग प्रीवियस तीन साल के question paper को पढ़ लेते हैं तो आप लोग बहुत अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे अपने सेमेस्टर एग्जाम में। तो चलिए इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं।
अगला क्वेश्चन है यानी question number two, the cardinality of the set of even positive integer less than 20, यानी 20 से कम धनात्मक सम संख्या के समुच्चय की कार्डिनलिटी है। तो कौन कौन से है? तो 2 है, 4 है, 6 है, 8 है, 10, ट्वेल्व, फोर्टी, सिक्सटी और कितना एट्टी। तो कितना हो जाएगा one two three four five six seven eight nine. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। कितना है तो इसका नाइन धनात्मक संख्या है, ठीक है, नाइन धनात्मक सम संख्या है। अगर पिछले बार आप लोग से पूछा गया है पॉजिटिव तो अब की बार बोल देगा, देखिए इवन बोला गया है तो अब की बार आपसे ऑड पूछा जा सकता है। तो अगर ऑड पूछ देगा तो कौन कौन सा हो जाएगा, वन हो जाएगा, तीन हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, ठीक है, कुछ इस प्रकार से हो जाएंगे। तो आप लोग उसको बहुत अच्छे तरह से देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में पूछा गया है, यूनिवर्सल लॉजिक गेट is, यानी सार्वभौमिक लॉजिक गेट है। तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा हम डिफिनीशन दे देते हैं। देखिए जो बेसिक लॉजिक गेट होता है वो होता है A N D and gate, उसके बाद होता है not gate, उसके बाद होता है और गेट। ये जो तीनों गेट है ये आपके बेसिक गेट के अंदर आते हैं, लेकिन जो यूनिवर्सल गेट है इसमें नेंड और नॉर आते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं एंड है, नॉट है और है, ये तीनों के तीनों बेसिक लॉजिक गेट है, लेकिन जो आपका नेंड है ये आपका यूनिवर्सल लॉजिक गेट है, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर पिछले बार पूछा गया है यूनिवर्सल लॉजिक गेट कौन है तो अब की बार पूछ दिया जाएगा कि बेसिक लॉजिक गेट कौन सा है। तो आप सभी को बात बता दें एंड है, नॉट है और और है, ठीक है। तो आप लोग उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। वैसे जो क्वेश्चन नंबर तीन है इसका करेक्ट आंसर नेंड गेट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है और यह है statement. Consider the statement P sleeping is pleasant then P is, यानी कथन पर विचार करें, पी सोना सुखद है तो पी क्या है। तो आप सभी को बता दें स्लीपिंग इज ऑलवेज प्लीजेंट, यानी सोना हमेशा सुखद, सुखद होता है, यानी ऑप्शन जो इसका बी है वो फाइनली करेक्ट आंसर्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से इफ ए बराबर ए बी एंड बी बराबर C D then A cross B equal to क्या होगा। तो आप सभी को बात बता दें यदि ए बराबर ए और बी है, ठीक है, और बी बराबर सी और डी है। तो बारी बारी से हमको सभी में मल्टीप्लाई कर देना होगा और जब आप लोग मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। अगर आप लोग ए में सी से कीजिएगा तो क्या होगा, ए और सी होगा, ठीक है। उसके बाद ए में डी से कीजिएगा तो ए और डी हो जाएगा। उसके बाद बी में सी से कीजिएगा तो बी और सी हो जाएगा। उसके बाद आप लोग बी में डी से कीजिएगा तो बी और डी हो जाएगा। तो आप लोग मैचिंग कीजिए कि कौन सा ऑप्शन मिल रहा है। ऑप्शन ए में है A C A D B C, यहाँ तक तो सेम है लेकिन यहाँ पर बी बी है तो ये नहीं होगा। ऑप्शन बी मैच कीजिए A C A D B C B D, तो हमको सेकेंड ऑप्शन ही मिल गया तो हम इसके आगे नहीं बढ़ेंगे। यानी जो क्वेश्चन नंबर पाँच है इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से the converse of a statement statement P Q is, यानी पी क्यू का विलीन है तो किसका है, क्यू से पी का है, यानी ऑप्शन जो इसका सी है ये फाइनली करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से, और आप लोग इसको टेंथ इलेवेंथ में पढ़े होंगे, the value of N P N minus one is equal to क्या होता है, तो आप सभी को मालूम होगा ये थ्योरी है, ये कितना होता है, फैक्टोरियल एन के बराबर होता है, यानी ऑप्शन इसका भी सही हो जाएगा। आप सभी से एक और बात बता दें, अगर आपके मोबाइल में कोई भी ग्रुप होगा जिसमें आपके दोस्त लोग होंगे C S C branch third sem के, तो उस ग्रुप में इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि जो आपके दोस्त लोग होंगे वो भी इस वीडियो को देख लेंगे और एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। क्योंकि जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि आपके एग्ज़ाम में कम से कम प्रीवियस ईयर से चालीस नंबर तक सेम टू सेम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आप सभी को एक बात बता दें, सबसे ज़्यादा स्टूडेंट लोग मैथमेटिक्स में ही फेल होते हैं। तो अगर आप लोग फेल होने से बचना चाहते हैं तो इस क्वेश्चन पेपर को आप लोग अच्छा से सॉल्व कर लीजिए, आप लोग फेल नहीं होइएगा। मान लीजिए चालीस नंबर का क्वेश्चन सेम टू सेम पूछ देता है और आपको पासिंग होने के लिए मात्र अट्ठाईस नंबर ही लाना होता है। इसीलिए जितने भी स्टूडेंट लोग देख रहे हैं, एक लाइक और इस वीडियो को अपने ग्रुप में शेयर करना नहीं भूलिएगा। अगला क्वेश्चन से, a null graph has dash edges, यानी एक शून्य ग्राफ के लिए किनारे होते हैं। तो यहाँ शुरुआती में ही बोल दिया गया है शून्य, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जीरो, यानी क्वेश्चन नंबर जो आठ है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर टू है और ये है प्रोबेबिलिटी से, ठीक है, उसी में जो आपका यूनियन इंटरसेक्शन है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसका एक फार्मूला होता है, क्या फार्मूला होता है आप सभी को बता दें, P A union B is equal to P A plus P B minus P A intersection B, ठीक है। इसी फार्मूला पर यह जो क्वेश्चन से उसका सॉल्यूशन होगा। तो आपको इसमें पी ए का मान दे दिया है, पी बी का मान दे दिया है और पी ए यूनियन बी का मान दे दिया है और बोला है पी ए इंटरसेक्शन बी को निकालने के लिए। जब आप लोग इसमें सभी का मान रख दीजिएगा तो फाइनली जो पी ए इंटरसेक्शन बी है इसका आंसर्स आ जाएगा वन बाई फोर, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या पूछे गए हैं आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन से the set of natural number is, यानी प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय डैश होता है, फिनाइट सेट होता है, इनफिनाइट सेट होता है या ए एंड बी होता है। तो आप सभी को बता दें प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय एक फिनाइट सेट होता है, यानी सीमित समुच्चय होता है, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से the range of cos x, देखिए पिछले बार कॉस एक्स पूछा गया है तो आपके बार साइन एक्स को पूछा जा सकता है। तो आप सभी को बता दें जो कॉस एक्स का रेंज है ए माइनस टू टू ए नहीं होता है, माइनस से पाई से पाई तक ए भी नहीं होता है, ए होता है माइनस वन से लेकर के एक के बीच में, ठीक है। यानी क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है let X be a relation defined on set A B and X, A A A B B B, then the relation is. आपको ऑप्शन में दिया है ट्रांजिटिव, सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव। तो आप सभी को बता दें यह जो रिलेशन है ट्रांजिटिव होता है। आखिर कैसे, उसको लेने के लिए आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन से, और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, यह क्वेश्चंस को हर एक साल पूछा जाता है आपके सेमेस्टर्स एग्जाम में। Which of the following is not a Fibonacci number. तो इसमें कौन सा होगा, जो आठ है और पचपन है, ये दोनों के दोनों फिबोनाची नंबर है, लेकिन जो चौदह है ये आपका फिबोनाची नंबर नहीं है। तो देखिए इसमें पूछा गया है कौन फिबोनाची नंबर नहीं है, तो चौदह नहीं है। अगर पिछले बार बोला गया है इसमें कौन फिबोनाची नंबर नहीं है, तो अब की बार आपसे पूछा जाएगा कि फिबोनाची नंबर कौन सा है, तो आप लोग उसको याद कर लीजिएगा। वैसे आप सभी को बता दें इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन से इफ ए बराबर A B C and B बराबर सी देन, तो क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है if the origin and terminus of a walk are same the walk is known as, तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसको क्लोज कहा जाता है। तो इसका finally correct answer option B हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से और ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का आपसे मतलब फार्मूला ही पूछ दिया गया है। The mean of binomial distribution यानी द्विपद वितरण का माध्य है, तो क्या है? एनपी है। ठीक है, क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? एनपी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से if n plus two factorial is equal to साठ मल्टीप्लाई एन के power minus one, the value of n is. तो देखिए जब आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा तो इसका correct answer option C, sorry इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा तीन, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से इफ वन बटा फाइव फैक्टोरियल प्लस वन बटा सिक्स फैक्टोरियल माइनस एक्स बटा seven factorial then the value of x. तो देखिए जब आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा तो इसका करेक्ट आंसर फोर्टी नाइन हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन से the maximum degree of any vertex in a simple graph with n verticals is, यानी एन शीर्ष वाले सरल ग्राफ में किसी भी शीर्ष का अधिकतम घात होता है तो कितना होता है? एन माइनस वन होता है। अगला क्वेश्चन से which among the following is the standard deviation of binomial distribution, यानी निम्नलिखित में से कौन द्विपद वितरण का मानक विचलन है, तो कौन है? एन पी क्यू है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तो आप लोग देख लिए प्रीवियस ईयर में कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे गए थे। इसके साथ साथ आप लोग ये भी देखें कि अब की बार कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अगर आप लोग पूरा क्वेश्चंस पेपर को लेना चाहते हैं तो आप सभी को Instagram par message करना होगा। Instagram आईडी है D I P L O M A C L A double S E S one, यानी diploma classes वन, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आपको वहां पर दस रुपये सेंड करना होगा। उसके बाद यह जो क्वेश्चन पेपर है आप सभी के साथ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और एक और आप सभी को बात बता दें, वैसे जो इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से आप सभी को बता दिए हैं, अगर इस क्वेश्चन पेपर को लेना चाहते होंगे तो आप लोग बिल्कुल एक बार मैसेज जरूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.